pregnancy test करने का सही तरीका आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। और ये मैंने अपनी ही pregnancy को टेस्ट किया है, जो कि बिल्कुल अर्ली pregnancy थी, जो कि मैंने नेक्स्ट डे पर ही टेस्ट किया था। और इसमें faint line क्यों आती है, उसका क्या रीज़न है एंड uh, कैसे क्या होगा, सब मैं आगे आपको बताऊंगी। फ़िलहाल मैंने अपने यूरिन से तीन ड्रॉप, सिर्फ आपको तीन बूंदें उसमें डालनी है, जो आपको साइड में एक छोटा सा बिंदु दिखाई दे रहा है, छेद दिखाई दे रहा है उसमें, और आपको सिर्फ तीन ही बूंदें डालनी है, भरना नहीं है उसको, इससे कि आ, आपको हो सकता है स्ट्रिप ख़राब कर लें आप। सो, आपको सिर्फ तीन ड्रॉप्स डालनी है। उसके बाद जैसे ही प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाएगी तो सबसे पहले जो डार्क लाइन होती है वो सबसे पहले अपीयर होगी, क्योंकि जो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों में ही आती है, तो सबसे पहले वही लाइन आएगी। और जैसे ही वो लाइन आ जाएगी तब आपको दूसरी साइड एक और लाइन दिखाई देगी जो कि टी पॉइंट पे होती है। इसमें सी और टी दो पॉइंट दिए होते हैं, तो टी पॉइंट पे आपको फिर से एक लाइन नज़र आने लग जाएगी, जो कि कई केसेस में तो बहुत ज़्यादा डार्क होती है, बट अगर आपकी अर्ली pregnancy है तो वो बहुत फेंट सी आपको दिखाई देगी, बहुत हल्की सी आपको दिखाई देगी, जिससे कि आपको एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो या नहीं हो। सो मैं ये क्लियर कर दूं, अगर ये लाइन तुरंत आ रही है तो आप प्रेग्नेंट हैं और इसमें कोई दोहराहा नहीं है, और ये लाइन धीरे धीरे डार्क हो जाएगी तो आप हंड्रेड परसेंट प्रेग्नेंट हैं। लेकिन अगर वो लाइन फेंट है लेकिन थोड़ी देर के बाद भी वो डार्क नहीं हो रही है, या फिर दो मिनट तक कोई लाइन नहीं आई एंड दो मिनट के बाद अचानक से आपको एक हल्की सी लाइन दिखाई दे, तो वो फेक लाइन हो सकती है, वो वाष्प लाइन बोला जाता है उसको, मतलब जो कि आप इमेजिन कर लेते हो एंड <laughs> आपको वो लगने लग जाता है कि वो उभर गई है वहाँ पे। बट अगर faint line भी होगी तो ऐसी ही होगी जैसा आपको स्ट्रिप में दिखाई दे रहा है। ये धीरे धीरे डार्क होना स्टार्ट हो जाती है, विद इन टू मिनट ये बिल्कुल डार्क हो जाती है, जैसी कि आपके पास वाली जो डार्क लाइन होती है उसी की तरह हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी pregnancy को अभी टाइम बहुत कम है एंड एचसीजी का लेवल आपके यूरिन में बहुत कम है, तब भी आपको ये जो लाइन है वो बहुत हल्की दिखाई देगी, तो उसके लिए आपको टेस्ट को दोबारा करना है। सो आप मॉर्निंग का यूरिन ले सकते हैं, क्योंकि उस समय में हमारे हमने पानी बहुत कम पिया होता है तो एचसीजी का लेवल उसमें ज़्यादा दिखाएगा। और वैसे आप पूरे दिन में कभी भी यूरिन टेस्ट करोगे तो आप कर सकते हो, बशर्ते कि आप उससे पहले काफ़ी पानी ना पिएं। पानी पीने की वजह से एचसीजी का जो हार्मोन होता है वो कम हो जाता है, जिससे कि आपको pregnancy का जब आप टेस्ट करोगे तो हो सकता है वो जो एचसीजी है आ, वो कम हो, और जिसकी वजह से या तो लाइन फेंट आएगी या फिर फॉल्स नेगेटिव भी दिखा सकता है। सो I hope मैंने क्वेरी आपकी सोल्व की होगी इसमें एंड आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। इस वीडियो को लाइक करना।
आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।